एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। मैं भी ठीक हूँ। और आज का वीडियो है क्वेश्चन आंसर वीडियो, आ, मतलब जो आप लोगों ने कमेंट्स किए थे वो मैसेजेस वाला वीडियो है ये। उम्मीद करूँगी कि आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखेंगे। और जो कम्युनिटी रोज़ डेली डलती है, मतलब अब से मैं रोज़ डेली तीन बजे दोपहर को वीडियो कम्युनिटी डाल दिया करूँगी। आप लोग अपना जो भी मैसेज अगले अगले दिन के वीडियो के अंदर आपको मैसेज भेजना हो cyclone को, तो वो आप लिख सकते हैं वहाँ कमेंट बॉक्स में, तो मैं वहाँ के कमेंट से वीडियो बनाती हूँ। तो चलिए सबसे पहला वीडियो स्टार्ट करते हैं पहले कमेंट से। तो प्रीत शाह करके एक आईडी है, उन्होंने लिखा है, जब से cyclone ससुराल से आई है उसे सुंदर बनने का बहुत भूत चढ़ा है, शायद उसकी देवरानी सुंदर होगी, उसको देख के उसको उसे लगा होगा मैं कैसे रहती हूँ। बाकी cyclone को एडजस्ट करना नहीं आता था शादी के बाद, इसलिए उसके घर में लड़ाई होती थी। जैसे वो कह रही है, उसे शादी के बाद गली में ऐसे बिना काम के चक्कर लगाने थे, सास रोकती थी। उस टाइम उसकी शादी को सिर्फ चार महीने हुए थे, तो हमारे वहाँ एक साल तक बहू को ऐसे ही रखते हैं, उसे बाहर की हवा भी नहीं लगाई लग जाती, हवा भी नहीं लगनी चाहिए, मतलब इस तरीके का। ऐसे कोई बुरी सोच नहीं होती इसके पीछे, बस ऐसे ही होता है, केयर होती है, नज़र लग जाएगी। आ, cyclone अब देखो ऐसे पागलों की तरह घूमती रहती हो सारा दिन, बाकी रात को अंधे की अंधे की दुकान पे <laughs> बाकी कहने की खाने की दुकान पे, कभी यहाँ कभी वहाँ। उसे ऐसी लाइफ चाहिए थी जो कि एक प्रॉपर फैमिली के साथ नहीं मिल सकती थी। एब्सोल्युटली राइट कि आपने ठीक बोला कि जो इंसान इतना आवारा हो, मतलब आवारा ही बोलेंगे इसको कि बिना मतलब का घूमना फिरना, आवारागर्दी करना और पागल बनाना दुनिया को कि भाई हम तो घूम रहे हैं, हम तो अपना वेट लॉस करने के लिए घूम रहे हैं। लेकिन नॉर्मल इंसान जो होता है, जैसे नॉर्मल लड़की होती है किसी घर की, उसके अंदर और कोई अगर किसी के घर की बहू बन जाती है उसके अंदर काफ़ी फ़र्क हो जाता है। और ये फ़र्क तभी देखा देखना चाहिए जब आप किसी से रिश्ता पक्का कर रहे हो। जब आप सामने वाले से रिश्ता पक्का करोगे तो तभी से आपको पता लगना लग जाता है कि सामने वाले की सोच और समझ कैसी है। अगर आपको इतनी दिक्कत थी तो आपको उस घर में शादी नहीं करनी चाहिए थी, है ना। तो उसके बाद दूसरा मैसेज पे आते हैं, कमेंट पे। तो इन्होंने रिट्स करके आईडी है, इन्होंने लिखा है इतना फिजूल पैसा स्पेंड कर रही है, फिर आएगी बहुत जल्दी वीडियो में रो रो कर लोन लोन लोन। हाँ, तो ये सही कह रहे हैं कि इतना ज़्यादा पैसा वेस्ट कर रही है। बच्चे को पहले तो कुछ लेकर नहीं देती थी, आप लोगों ने भी देखा है।
लेकिन इसको ऐसा लगता है कि बच्चे को खिलौने हर रोज़ नया खिलौना लेके देने से बच्चे खुश रहते हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि ऐसे बच्चे बिगड़ जाते हैं और रोज़ डेली बच्चों को खिलौनों की ज़रूरत नहीं होती है। सबसे अच्छा चीज़ होती है कि बच्चे को घर का अच्छा पौष्टिक खाना मिलना चाहिए, उसको अच्छे से घर के खाने की आदत होनी चाहिए, उसको रोज़ डेली नहाने धोने की और इस तरीके की चीज़ों की आदत डालनी चाहिए, ना कि ये खिलौने लेकर देने की ज़रूरत है। अभी मान लो कि अभी यूट्यूब चल रहा है तो तुम रोज़ डेली खिलौने उनको लेके दे रही हो, डेली डेली, है ना? और बच्चा थोड़े ही समय में बड़ा हो जाएगा, इतना नहीं है कि वो उस खिलौनों का लाइफ टाइम तक यूज़ करेगा। तो मुझे ऐसा लगता है कि जो पैसा ये खिलौनों में वेस्ट कर रही है, डेली डेली तीन सौ, पाँच सौ का खिलौना जो एक एक करके ले रही है, रोज़ डेली ले रही है दो तीन दिन से, तो मुझे ऐसा लगता है कि शायद वो पैसा अगर ये तीन सौ, पाँच सौ भी उसका इकट्ठा करे ना उसके फ्यूचर के लिए, सेविंग करे, तो मुझे लगता है कि वो ज़्यादा बेटर होगा। खिलौने आज खेलेगा वो, दो दिन बाद तोड़ देगा, वो पैसा ख़राब है, है ना? तो ये था इनका कमेंट और इनके ऊपर मेरी बात। बाद आते हैं तीसरे कमेंट पे जो है ममता शर्मा जी का। तो इन्होंने लिखा है पति को पिता, बाप को पिता, अब क्या माँ की बारी है। अच्छा, इन्होंने लिखा है कि पति को पीटा, बाप को पीटा, अब क्या माँ की बारी है। देखिए, कुछ कह नहीं सकते हैं क्योंकि रायते तो ये रोज़ डेली फैलाती रहती है और क्या पता इसने बंद कैमरे में ये सब कर भी लिया हो, हमें क्या मालूम, है ना। तो इसके ऊपर तो मैं बिल्कुल भी भरोसा नहीं करती हूँ। तो बस मैं यही कह रही थी कि आप लोग भी अपना भरोसा अपने हिसाब से कीजिएगा। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट कमेंट के ऊपर। ये एक मेरा सफ़र करके एक आईडी है, इन्होंने लिखा है इतनी तो सीधी ये है नहीं कि इससे हाथ उठाया जाए और ये चुप रहे, अगर ऐसा था तो पुलिस के पास क्यों नहीं गई, इसने अपने पापा को भी हाथ उठाया है, सोचो कितना गिरी हुई है। मतलब इनका कहने का मतलब ये था कि इतनी सीधी तो ये बिल्कुल भी नहीं है और इसने अपने पापा पे भी हाथ उठाया और ये ज़रा से कोई बात होती है तो पुलिस बुला लेती है। तो इनको भी नहीं लग रहा और मुझे भी नहीं लग रहा कि इसने इतने सीधे तरीके से मार खा ली होगी। पहली बात कि मारा ही नहीं गया, मारा गया होता तो आपके सामने शुरू से पहले दिन से ये रोना रो लिया होता, लेकिन आज इसलिए गाया जा रहा है क्योंकि लखन सपोर्ट कर रहे हैं उसको, सपना को, क्योंकि सपना की तीसरी शादी बहुत ज़्यादा कंटेंट viral हो रहा है, तो इस चक्कर में वो उसका डोमेस्टिक जो मतलब जो भी चीज़ें उनके साथ हो रही है, हरेसमेंट हो रही है, उनको रोक रहे हैं। तो इनको लग रहा है कि भैया अगर मैं ड्रामा करूँगी तो शायद मेरा भी सपोर्ट हो जाएगा, मेरे चैनल को बूस्ट मिल जाएगा, लेकिन ऐसा होने वाला नहीं है।
उसके बाद आते हैं नेक्स्ट कमेंट पे, ये है अरुण पुरी करके एक आईडी। तो ये मैम यूके की मैम है, तो इन्होंने लिखा है, hi my lovely, I would like to say one thing, if you could ask her if you having physical abuse, why did she want his brother to marry her, that's why she is a liar and needs reporting, है ना। तो इन्होंने ये बात लिखी है कि अगर ये बोलती है कि इसके साथ फिज़िकल अब्यूज़ हुआ है, है ना, तो फिर मतलब जो इन्होंने अपने देवर के ऊपर आरोप लगाया कि जो फिज़िकल अब्यूज़ से रिलेटेड आर केस वाला जो सीन था, अगर ऐसा बोलती है कि देवर के साथ ऐसी चीज़ें हुई है तो फिर ये उससे शादी क्यों करना चाहती थी, है ना। सीधा सीधा रीज़न है, जो लड़का अगर कोई लड़की के साथ गलत चीज़ कर रहा है तो वो लड़की कभी नहीं चाहेगी कि मैं उससे शादी करूं, है ना। बेसिक रीज़न यही है कि इसने अपनी तरफ से कोशिश की लेकिन उन्होंने नहीं एक्सेप्ट किया इसको, तो फिर इसने उन पे गलत चीज़ें लगा दी, उनको बदनाम करने की कोशिश की, जो कि आज तक चल रही है। और इन्होंने साथ में ये भी लिखा कि नीड्स रिपोर्टिंग। तो देखिए ये सब तो आपके हाथ में है, मेरे हाथ में नहीं है। मैं इस चीज़ पे अपना कोई टिप्पणी नहीं करना चाहती हूँ, हैं। मैं तो सिर्फ इतना चाहती हूँ कि जो गलत चीज़ें ये, ये शेयर कर रही हैं वो ना की जाए, क्योंकि जो चीज़ें ये कर रही हैं वो चीज़ें बहुत ज़्यादा गंदी दिख रही हैं, गलत हैं। और मुझे नहीं लगता कि हमारे सोशल मीडिया पे या हमारे समाज के लिए मैसेज अच्छा जा रहा है। मुझे बस ये गलत चीज़ें रोकनी है, बाकी मुझे किसी के कोई भी चैनल से, किसी के कोई अर्निंग से मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये चीज़ मैं आपको क्लियर कर रही हूँ और आप लोग भी शायद जानते ही होंगे कि मुझे किसी से कोई मतलब नहीं है, लेकिन जो गलत चीज़ें मैसेज आ रहा है वो मैसेज गलत है और वो मेरे तक मतलब आएगा तो मैं उस चीज़ पे react करूँगी, है ना। तो ये वीडियो का एंड करती हूँ। एक मैसेज और है, बहुत लंबा है, वो शायद नेक्स्ट वीडियो में मैं कवर करूँ, क्योंकि उन्होंने मुझे रिक्वेस्ट किया था कि बताना, तो मैं बताऊँगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नेक्स्ट कम्युनिटी तीन बजे डलेगी, आप सपोर्ट करना वहाँ पर। मैं मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।